नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ प्रीति श्रीवास्तव। स्वागत है आपका uttarakhand बुलेटिन में। रुक करेंगे खबरों की ओर। शांत मिजाज और अपने व्यवहार से सबको भाने वाले कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा के तक आपको बता दें सख्त तेवर विभाग के अधिकारियों के प्रति देखने को मिला है। दरअसल ये पहला मामला है जब धामी कैबिनेट के सबसे युवा मंत्री ने अपने विभाग के अधिकारियों को खरी खोटी सुनाने का काम किया है। जी हां, प्रशिक्षण और सेवा योजन विभाग में कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा को बताए बिना बताए तबादले और अटैचमेंट का खेल चल रहा है, जिसको लेकर विभाग के अधिकारी मनमानी तरीके से ये सब कर रहे हैं। कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा ने इस पर कड़ी नाराजगी जताते हुए विभागीय अधिकारियों को भविष्य में इसे बाज आने की हिदायत दी है। कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा के प्रमुख सचिव ने इसको लेकर निदेशक प्रशिक्षण और सेवा योजन को पत्र लिखा है। पत्र में आपको बता दें सॉफ्ट से कहा गया है कि यदि भविष्य में इस तरह के आदेश किए गए तो उन्हें तुरंत ही निरस्त समझा जाएगा। और हमारे सहयोगी योगेश सेमवाल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। योगेश, क्या कुछ तमाम जानकारी है इस खबर को लेकर, जिस तरीके से आपको बता दें मंत्री जो सौरभ बहुगुणा हैं उनके सख्त तेवर नजर आ रहे हैं अधिकारियों के प्रति, क्या कुछ तमाम जानकारी है?
बिल्कुल, अगर बात करें हम सौरभ बहुगुणा की तो सौरभ बहुगुणा वैसे तो बिल्कुल शांत मंत्री माने जाते हैं, लेकिन वो जो है वो काफी सख्त नजर आए। जिस तरह से उन्होंने अधिकारियों को कहा कि आप लोग क्या कर रहे हैं, ऐसे क्यों कर रहे हैं, और उसको लेकर वो काफी सख्त नजर आए। उन्होंने बोला आगे से इस तरह की कोई भी बात सामने नहीं आनी चाहिए, अगर सामने आती है तो वो बिल्कुल सही नहीं रहेगी। और उन्होंने सख्त लहजे में जो है उन्होंने सीधे तौर पर अधिकारियों को कहा है कि आप लोग कुछ भी जो है वो ऐसा नहीं करें जिससे कि परेशानी खड़ी हो।
जी योगेश, और ये जो तबादले का काम है वो उनसे छुपा के उनसे बिना बताए चल रहा था, ये कब से चल रहा था? कब उन्हें जानकारी मिली, कब उन्होंने सख्त रुख अपनाया?
अभी ये तो
अब अधिकारी भी घबराए हुए हैं, क्या कुछ तमाम जानकारी है?
गुस्सा नजर आ रहे हैं, उनको कहना है कि ये बिल्कुल गलत है, इस तरह के आगे से अगर होती है तो किसी भी तरह से बख्शा नहीं जाएगा।
जी योगेश, तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद। uttarakhand में उपनल कर्मचारियों को 50 लाख रुपए के दुर्घटना बीमा की सुविधा मिलने का रास्ता साफ हो गया है। कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी की मौजूदगी में देहरादून स्थित न्यू कैंट रोड स्थित कैंप कार्यालय में उपनल और पीएनबी के बीच इस संदर्भ में आपको बता दें करार किया गया, जिसके बाद अब उपनल कर्मचारियों की दुर्घटना में मृत्यु पर उनके आश्रित को 50 लाख रुपए की सहायता राशि मिलेगी। कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने बताया कि सरकार ने ये फैसला उपनल कर्मियों के परिवारों के हितों को देखते हुए लिया है। इसमें तेईस हजार से अधिक उपनल कर्मचारी कवर होंगे। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व में सरकार सैनिकों, पूर्व सैनिकों और उनके आश्रितों के कल्याण के लिए अनेक योजनाएं चला रही है।
और इस खबर पे ज्यादा अपडेट्स के साथ हमारे सहयोगी सतीश कोठारी जुड़ चुके हैं। सतीश, क्या कुछ तमाम जानकारी है? उपनल कर्मचारियों को 50 लाख रुपए के दुर्घटना बीमा की सुविधा का जो रास्ता है वो साफ हो चुका है। अब जितने भी दुर्घटनाग्रस्त लोग थे उन्हें 50 लाख रुपए दिए जाएंगे। इस पर क्या कुछ तमाम जानकारी है, दर्शकों के साथ साझा कीजिए।
देखिए, जिस तरीके से प्रदेश में लगभग तेईस हजार कर्मचारी हैं जिनको कि ओपनल कर्मचारी हैं और उनको कोई सुविधा नहीं मिलती थी और उनको लगातार परेशानी होती थी, कभी वो हर किसी मामले में धरने पर पर बैठते थे, तो उसको लेकर इस समय पीएनबी के साथ करार कर दिया गया है और उन सभी कर्मचारियों को पचास लाख का बीमा कर दिया जाएगा। जो किसी की डेथ होती है या किसी के साथ कोई दुर्घटना होती है, किस तरह कोई ऐसी अनहोनी होती है, तो उसको लेकर सरकार ने इस समय उनको एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है, जिसमें पचास लाख रुपए की धनराशि जो है उनके जो ओपनल कर्मी हैं, उनके जो जो पीछे बच्चे हैं, माँ है या वाइफ है, उन लोगों के लिए कहीं दिक्कत ना हो तो उसको लेकर उन्होंने पचास लाख रुपए की धनराशि दी है।
जी सतीश, आपका बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। केदार घाटी के गांव में लगे बोर्ड जिसमें ये कहा गया कि गैर हिंदुओं के साथ ही रोहिंग्या लोगों का गांव में प्रवेश पूरी तरह से वर्जित है, अब पूरी तरह से राजनीतिक मुद्दा बन चुका है ये पूरा मामला। आपको बता दें, जहां भाजपा खुलकर गांव के लोगों द्वारा लगाए गए इस बोर्ड को सही बता रही है, तो वहीं कांग्रेस की तरफ से अलग-अलग प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। इसी क्रम में कांग्रेस ने वरिष्ठ नेता, आपको बता दें कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने कहा है कि ये बोर्ड भाजपा द्वारा ही लगाया गया था, ना कि गांव वालों द्वारा। हरीश रावत ने कहा कि लोगों के सामने भाजपा का एजेंडा आ गया है, लोगों को पता चल गया है कि उनके पास बताने के लिए विकास की योजनाएं नहीं है। अब भाजपा बाहरी और अंधेरी कर रही है। कौन लोग हैं बाहरी जो पीढ़िया से रह रहे हैं। टिहरी पहुंचे उपसभापति राज्यसभा हरिवंश नारायण सिंह ने एसआरटी कैंपस में स्वामी रामतीर्थ के जीवन पर आधारित पुस्तक का विमोचन किया। हरिवंश नारायण सिंह ने कहा कि स्वामी रामतीर्थ के जीवन से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए। वहीं उन्होंने कहा कि देवभूमि कहे जाने वाला uttarakhand लगातार विकास की ओर बढ़ रहा है और मुझे यहां आकर इस बात का पता चला। पहाड़ों का जीवन चुनौतीपूर्ण है, लेकिन आज पहाड़ों में लोग सर्व रोजगार से जुड़ रहे हैं, जिसका उदाहरण होम स्टेट और सौर ऊर्जा के प्लांट हैं। वहीं कनेक्टिविटी के जरिए दूरस्थ क्षेत्रों में भी विकास हो रहा है। अब दूर दराज से पर्यटक तीर्थयात्री यहां भारी संख्या में पहुंच रहे हैं और उनकी सुविधाओं को लेकर सरकार भी लगातार प्रयास कर रही है।
आपको बता दें, उपसभापति राज्यसभा हरिवंश नारायण सिंह टिहरी पहुँचे हैं और साथ ही एसआरटी कैंपस में स्वामी रामतीर्थ के जीवन पर आधारित पुस्तक का उन्होंने विमोचन भी किया है। हरिवंश नारायण सिंह ने कहा कि स्वामी रामतीर्थ के जीवन से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए। वहीं उन्होंने कहा कि देवभूमि कहे जाने वाला uttarakhand लगातार विकास की ओर बढ़ रहा है और मुझे यहाँ आकर इस बात का पता चला। पहाड़ों का जीवन काफी चुनौतीपूर्ण है, लेकिन आज पहाड़ों में लोग सर्व रोजगार से जुड़ रहे हैं, जिसका उदाहरण होम स्टेट और सौर ऊर्जा के प्लांट है। वहीं कनेक्टिविटी के जरिए दूरस्थ क्षेत्रों में भी विकास हो रहा है और अब दूर दराज से पर्यटक तीर्थयात्री यहां भारी संख्या में पहुँच रहे हैं। साथ ही उनकी सुविधाओं को लेकर सरकार भी लगातार प्रयास कर रही है। जसपुर में प्रशासन की कार्रवाई से खनन माफियाओं में हड़कंप मचा हुआ है। अब खनन विभाग और तहसील प्रशासन की टीम द्वारा आपको बता दें, फीका नदी से हो रहे अवैध खनन की नापतौल के बाद खनन माफियाओं पर 22 लाख का जुर्माना लगाया गया है। आपको बता दें, दो दिन पहले तहसील प्रशासन ने जसपुर फीका नदी में अवैध खनन की सूचना पर छापेमारी की थी, जिसमें चार डंपरों को मौके से पकड़ा गया था और अब खनन माफियाओं पर 22 लाख का जुर्माना लगाया गया है। उप जिलाधिकारी जसपुर गौरव चटवाल ने बताया कि अवैध खनन की सूचना आती है तो उसमें तहसील प्रशासन द्वारा त्वरित, आपको बता दें, तुरंत कार्रवाई की जाती है। पीछे भी कार्रवाई करते हुए डंपरों पर कार्रवाई की गई है और दो दिन पहले भी चार डंपरों को पकड़ा गया है, जिसमें परिवहन विभाग द्वारा भी कार्रवाई की जा रही है। और जिस जगह से खनन हुआ था वहाँ खनन विभाग की टीम और तहसील प्रशासन की टीम मौके पर गई और निरीक्षण किया गया और खनन में संबंधित जिम्मेदार दो व्यक्ति एहसान अली और अनीश अहमद, उनके विरुद्ध 22 लाख रुपए जुर्माना लगाया गया और तुरंत आपको बता दें उसे जिलाधिकारी महोदय के पास भेजा गया जाएगा। जल्दी उनसे रिकवरी भी की जाएगी और समिति संस्थानों में संस, आ, आपको बता दें संसाधनों के बाद भी कार्रवाई की जा रही है और परिवहन विभाग और पुलिस विभाग द्वारा भी मदद की जा रही है। कार्रवाई आगे भी जारी होगी। सार्वजनिक स्थान पर जाम छलकाने वालों के विरुद्ध दून पुलिस का अभियान जारी है। सार्वजनिक स्थानों पर शराब ठेकों के बाहर और सड़क किनारे वाहनों में शराब पीने वाले 305 व्यक्तियों के विरुद्ध दून पुलिस ने कार्रवाई की है। पुलिस एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए तिरानवे हजार दो सौ पचास रुपए के चालान काटा गया और सख्त हिदायत दी गई। जनपद के नगर और देहात क्षेत्र में सार्वजनिक स्थानों में शराब पीने वालों के विरुद्ध पुलिस द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है।
देहरादून शहर में ई रिक्शा और ई ऑटो रिक्शा के बिना वैध प्रपत्रों, बिना डीएल, ओवरलोडिंग, अधिक सीट लगी होने और अधिक किराया वसूली की शिकायतों पर सख्ती दिखाते हुए आरटीओ देहरादून के निर्देशन में देहरादून शहर के विभिन्न क्षेत्रों में प्रवर्तन दलों द्वारा चेकिंग अभियान चलाया गया है। प्रवर्तन अधिकारियों द्वारा चलाए गए अभियान के तहत 104 ई रिक्शा, ई ऑटो के चालान काटे गए, जिसमें से 31 वाहनों को सीज किया गया। चालान किए गए वाहनों में 45 वाहनों के चालकों द्वारा डीएल नहीं दिखाया गया, पाँच वाहनों में अतिरिक्त सीटें लगी पाई गई। इसके अलावा कई वाहनों का आपको बता दें जो पैसा है वो जमा नहीं कर पाने के कारण भी सीज किया गया है। प्रदेश में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के संचार बढ़ाने के लिए जल्द आरटीओ की विशेष बैठक आयोजित की जा सकती है। आरटीओ देहरादून सुनील शर्मा ने इसकी जानकारी साझा की है। आरटीओ अधिकारी के अनुसार uttarakhand के ग्रामीण क्षेत्रों तक फिलहाल सरकारी बस सेवाएँ ही पहुंचती हैं। हालाँकि एक वक्त निर्धारित होने के कारण अक्सर आम जन को इस सेवा की वजह से सहूलियत नहीं मिल पाती, जिस संदर्भ में गढ़वाल कमिश्नर से बातचीत करने के बाद जल्द आरटीओ की बैठक आयोजित की जाएगी। बैठक में प्राइवेट बसों के ग्रामीण क्षेत्रों के संचालन पर विशेष रूप से चर्चा की जाएगी। सूत्रों की माने तो अगले महीने तक ये बैठक राजधानी देहरादून में आयोजित की जा सकती है। देहरादून के घंटाघर की तारें और पैनल चोरी होने के मामले में पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है। दरअसल पुलिस की जाँच में पता चला कि घंटाघर से कोई भी सामान चोरी नहीं हुआ, जिसके बाद इस मामले में लाइन हाजिर किए गए चौकी इंचार्ज की भी चौकी में वापसी हो गई। एसएसपी अजय सिंह ने बताया कि मौके पर कोई चोरी की वारदात नहीं हुई, बल्कि पावर सप्लाई से जुड़े तार काटे गए हैं। बताया जा रहा है कि इस घटना में मुकदमा मंगलवार रात दर्ज किया गया। बता दें कि घंटाघर पर घड़ी और फव्वारे कई दिन से बंद थे, जिसके बाद ये पूरा मामला शहर में चर्चा का विषय बना हुआ था। कई दिन पहले इस मामले में नगर निगम ने मंगलवार को शहर कोतवाली में चोरी का केस दर्ज कराया था, जिसके बाद एसएसपी अजय सिंह ने धारा चौकी इंचार्ज हर्ष अरोड़ा को वायरलेस सेट पर आदेश करते हुए लाइन हाजिर दिया था, हाजिर कर दिया था। साथ ही इस प्रकरण की जाँच सीओ सीट नीरज सेमवाल को सौंपी थी, जिसके बाद उन्होंने बुधवार को नगर आयुक्त संघ घंटाघर का निरीक्षण किया। इस दौरान सामने आया कि मौके पर पावर और अन्य सप्लाई से जुड़ी वायर काटी गई। ये वायर भी मौके पर सुरक्षित थी। वहीं इस मामले में सीओ सिटी ने दरोगा हर्ष अरोड़ा को क्लीन चिट देते हुए जाँच रिपोर्ट एसएसपी अजय सिंह को सौंप दी।
राजधानी देहरादून के नेहरू कॉलोनी में रहने वाला आनंद तोमर अपनी तीन साल की बच्ची और अपनी पत्नी के साथ घर में कैद रहने के लिए मजबूर है। आपको बता दें, तीन एफआईआर दर्ज होने के बावजूद भी पुलिस कोई संज्ञान नहीं ले रही है। आखिर ये पूरा मामला क्या है, आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल राजधानी देहरादून के नेहरू कॉलोनी में एक परिवार जिनके साथ एक बच्चा और बीवी रहते हैं, लेकिन सामने ही रहने वाले कुछ आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों ने आनंद तोमर का घर से निकलना मुश्किल कर दिया है। उनका ही नहीं बल्कि उनके परिवार का भी घर से निकलना मुश्किल कर दिया है। आनंद तोमर ने बताया कि उनके घर के सामने एक त्यागी ठेकेदार रहते हैं जो कि हिमाचल कोर्ट से फरार है और जिनके फरारी के संबंध में फरारी के संबंध में आपको बता दें, हिमाचल पुलिस हमारे घर पर चश्पा कर रही है। इससे नाराज होकर त्यागी ने तोमर के साथ मारपीट और गाली गलौज की और इतना ही नहीं, जब आनंद तोमर घर से अपने काम पर गए तो उनकी बीवी और तीन साल की बच्ची के साथ भी मारपीट की गई, जिसमें उसकी बीबी की नाक की हड्डी टूट चुकी है, जिसकी तहरीर उन्होंने पुलिस को दी। लेकिन अपराधी इतने पर भी नहीं रुके, बल्कि उनकी बीबी और बच्ची को स्कूल के बाहर भी आठ से दस लोगों ने महिलाओं के साथ घेर लिया और मारपीट करने लगे, जिसकी तहरीर उन्होंने लखीबाग चौकी पर दी और उसे उसमें भी एफआईआर दर्ज की गई, लेकिन आज तक उन लोगों को गिरफ्तार नहीं किया गया। Uttarakhand के लिए मौसम विभाग ने भारी बारिश अलर्ट की चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग ने गुरुवार और शुक्रवार के लिए प्रदेश के 11 जिलों के लिए भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। भारी बारिश के मद्देनजर देहरादून, नैनीताल, चंपावत और बागेश्वर के स्कूलों में छुट्टी घोषित कर दी गई है। मौसम विभाग केंद्र ने आपको बता दें, मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक रोहित थपलियाल ने बताया कि देहरादून, पौड़ी, हरिद्वार, नैनीताल, चंपावत, बागेश्वर, यूने यूएस नगर के लिए रेड अलर्ट, जबकि उत्तरकाशी, चमोली, रुद्रप्रयाग और पिथौरागढ़ के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं मौसम विभाग की चेतावनी के बाद राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने संबंधित जिलों के डीएम समेत अन्य अधिकारियों को अलर्ट रहने और हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहने के निर्देश दिए हैं। थाना कालाडूंगी के बेलपड़ाव चौकी अंतर्गत लगातार हुई चोरियों के आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बेलपड़ाव चौकी अंतर्गत चोरों द्वारा ज्वेलर्स, वाइन शॉप और वाहनों के टायरों की चोरी की गई थी, जिसके आरोपी अब पुलिस की गिरफ्त में हैं। और वहीं सीओ सिटी रामनगर ने बताया कि सभी आरोपियों से चोरी का माल बरामद किया गया है और सभी आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। और इसी के साथ उत्तराखंड बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।